खेसारी लाल यादव का आज एक सॉन्ग रिलीज़ हुआ, अक्षरा सिंह का भी एक सॉन्ग रिलीज़ हुआ और पवन सिंह का भी एक सॉन्ग रिलीज़ हुआ। जी हाँ, एक ही दिन तीन बड़े स्टार्स के तीन बड़े बड़े सॉन्ग्स। वैसे आपको बता दें कि पवन सिंह के इस सॉन्ग के लिए तो भाई महीनों से पब्लिसिटी चल रही थी। लोगों को पता था कि ये सॉन्ग किस दिन रिलीज़ किया जाएगा और तो और खेसारी के सॉन्ग को भी इसी दिन रिलीज़ किया गया और अक्षरा ने भी अपने सॉन्ग को इसी दिन रिलीज़ किया। किसका गाना सबसे जल्दी जाएगा, और तो और इस चीज़ के लिए फैंस भी बेताब थे। आपको बता दें कि पवन सिंह का ये जो SAD SONG है वो हर मामले में अक्षरा और खेसारी के सॉन्ग से ऊपर है। इस सॉन्ग की जो ड्यूरेशन है, पहली बार भोजपुरी इंडस्ट्री में आठ मिनट का एक गाना है जिसमें स्टोरी को भी बाकायदा बताया गया है, साथ ही साथ यहाँ डायलॉग है और तो और आप एकदम क्लियर हो जाएंगे राइटर और गायक कहना क्या चाहता है। वैसे तो आठ मिनट के इस गाने में टोटल सॉन्ग सिर्फ तीन मिनट का ही है और तीन मिनट की स्टोरी टेलिंग है, आठ मिनट की है और साथ ही साथ इसके स्टोरी पर भी बहुत ही ज़्यादा काम किया गया है ताकि लोगों को ये पता चल सके कि जो ये SAD SONG है वो स्टोरी अपने साथ लेकर चल रही है। ऐसा नहीं कि सॉन्ग कहीं है और स्टोरी कहीं है। इसकी पिक्चराइजेशन भी बहुत अच्छी तरीके से की गई है। साथ ही साथ यहाँ पर जो कहानी बताई गई है दर्शकों को वो भी पसंद आई है। काव्या सिंह पवन सिंह के साथ ठीक ठाक लग रही हैं। आप ये नहीं कह सकते कि बहुत जच रही हैं, लेकिन आप ये कह सकते हैं कि ठीक ठाक लग रही हैं। साथ ही साथ म्यूज़िक जो है वो जिस तरह का SAD SONG है पवन का, उसको बिल्कुल ध्यान में रखकर बनाया गया है। ये नहीं कि SAD SONG है तो थोड़ी हैवी म्यूज़िक है, थोड़ा कुछ ऐसा है जिसे सुनने के बाद दिल और दिमाग पर भारीपन महसूस होता है। नहीं, एक सूदिंग स्टोरी है, लेकिन भाई जो अंत है ना वो बहुत ही ज़्यादा ट्रेजेडी वाला है। इस गाने का जो अंत है ना वो आपको पूरी तरह से दहला देगा, पूरी तरह से ट्रेजेडी वाला है। यहाँ पे पवन सिंह किस तरह से प्यार में इतने मजबूर हैं कि गोलियां खा लेते हैं और बाद में उनकी प्रेमिका को रियलाइज़ होता है कि भाई एक शेर सौ के बराबर था, लेकिन उसने आत्मसमर्पण कर दिया सिर्फ प्यार के लिए। तो ये स्टोरी है।
इसके जो बोल लिखे हैं, गाने के बोल लिखे गए हैं, वो अर्जुन अकेला ने और म्यूज़िक छोटे रावत का है, तो आप समझ सकते हैं बहुत ही खूबसूरत। छोटे रावत ने इससे पहले भी पवन सिंह के कई गानों में म्यूज़िक बड़े ही दमदार तरीके से दिया है। इनकी और पवन सिंह की जो जोड़ी है वो हिट मशीन मानी जाती है। तो आपने अगर अभी तक ये गाना नहीं देखा है तो देखिए, कुछ नया एक्सपेरिमेंट है भोजपुरी में जो कि बहुत ही खूबसूरत है। पाँच में से चार स्टार, एक स्टार इसलिए काटे जा रहे हैं कि भाई इसकी हैप्पी एंडिंग तो करनी ही चाहिए थी, लेकिन खैर ये SAD SONG है तो यहाँ आप कह नहीं सकते। काव्या की जगह डायरेक्टर को इस गाने में किसी और हीरोइन को लेना चाहिए था, वो कुछ ज़्यादा ही बेहतरीन होता। खैर आगे बढ़ते हैं और अब आपको बताते हैं पड़ोसन शोषण करती है के बारे में। जी हाँ, पड़ोसन शोषण करती है ये जो गाना है इसका ऑडियो रिलीज़ ऑलरेडी चार पाँच दिन पहले हो चुका था, अब वीडियो रिलीज़ किया गया है। त्रिशाकर मधु के साथ खेसारी लाल यादव की जोड़ी बहुत जम रही है। वैसे त्रिशाकर मधु और जिसके साथ भी आती हैं, चाहे वो अरविंद अकेला कल्लू हों, नील कमल हो या फिर राकेश मिश्रा हो, सभी के साथ इनकी जोड़ी जम जाती है और इस बार इनकी जोड़ी खेसारी के साथ भी जम रही है। और जो ये गाना है इसमें जो त्रिशाकर मधु का, यानी जो इस गाने की एक्ट्रेस हैं, उनके जो अटायर है, जो उन्होंने क्लोथिंग वेयर की है, आप उन्हें देखेंगे तो कुछ ज़्यादा ही थोड़ी यूनिक सी लगती है और उन पे ये जच भी रही है। साथ ही साथ इस गाने की जो बात करेंगे वो खेसारी के हर एक नॉर्मल गाने की तरह ही है। गाने ने बहुत अच्छा व्यूज़ भी हासिल किया है, दस घंटे में साढ़े आठ लाख व्यूज़ हासिल किया है और इसे नीलकांत फिल्म्स पर रिलीज़ किया गया है, उसके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ किया गया है। अगर आपने नहीं देखा है तो इस गाने को आप वहां देख सकते हैं। आपको हम यहाँ ये बता देते हैं, इस गाने में जो है, जो इसके लिरिक्स हैं वो ऑर्डिनरी होते हुए भी कुछ ज़्यादा ही कैची हैं, अच्छा लगता है सुनने में। और खेसारी का वो जो फेयर एंड लवली वाला सॉन्ग है और खेसारी के बीच में कुछ एक दो सॉन्ग ऐसे आए थे, उसी सॉन्ग से कुछ रिलेटेड करता हुआ है, लेकिन इसके सॉन्ग के बोल कैची हैं तो आप बड़े जल्दी रिलेट कर लेंगे। इस गाने को एक ही लोकेशन पे फिल्माया गया है और जिस तरह से यह इन दोनों की जोड़ी लग रही है वो अच्छी है। और आप ये कह सकते हैं जो खेसारी के फैंस हैं उनके लिए ये बात बहुत अच्छी है कि यहाँ खेसारी के फैंस और खेसारी के लिए ये अच्छी बात है कि वो अपने फैंस को ज़रा भी बोर होने का मौका नहीं देते, कुछ न कुछ नया करते रहते हैं। तो भाई ये जो गाना है वो ओवरऑल ठीक ठाक है और व्यूज़ वाइज भी बहुत अच्छा जा रहा है। जो खेसारी के फैंस हैं उन्हें ये गाना रिफ़्रेशिंग भी लगेगा थोड़ा बहुत। तो गर्मी में थोड़ा ठंडक का एहसास भी रहेगा। तो जो लोगों को, जो खेसारी के डाई हार्ट फ़ैन है, वो नीलकांत फिल्म्स के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जाकर इस गाने को देख सकते हैं। अब बात करते हैं अक्षरा सिंह के गाने की, बंगलनिया के बारे में। जी हाँ, आजकल हर जगह जहाँ देखिए हर जगह बात हो रही है बंगलनिया की। तो जो भी देखो, चाहे वो अंकुश राजा हो, चाहे वो समर सिंह हो, चाहे वो खेसारी लाल यादव हो और ये अब ये अक्षरा सिंह हो, हर जगह सिर्फ बंगलनिया बंगलनिया बंगलनिया। और इस बार अक्षरा सिंह ने ये कहा है दोष नइखे बंगलनिया में। तो भाई अक्षरा सिंह का गाना सुनने लायक है। अक्षरा सिंह का जो ये गाना है उसमें अक्षरा सिंह काफ़ी खूबसूरत लग रही हैं, वो बंगाली बोलते हुए भी नज़र आएंगी आपको। और साथ ही साथ इसमें विशाल सिंह हैं, उनके रूमर बॉयफ्रेंड कहे जाते हैं। इन दोनों की जोड़ी एज यूजुअल ठीक ठाक है। अक्षरा इनके आगे हमेशा से बीस लगी हैं, आप ये नहीं कह सकते कि हाँ, क्योंकि अक्षरा एक जाना माना नाम है, विशाल अभी अपनी पहचान बना रहे हैं। और ये गाना जो है एक घर में शूट हुआ है। इसमें जो अक्षरा ने अटायर पहने हैं, जो क्लोथिंग वेयर की है, बहुत ही खूबसूरत है। और अक्षरा सिंह भोजपुरी की बहुत ही खूबसूरत एक्ट्रेसेस में से एक हैं। तो ये आ, अपनी खूबसूरती का फ़ायदा अक्षरा सिंह अपने हर एक वीडियो में उठा लेती हैं। आपको हम आगे भी बात करेंगे। तो यहाँ पर अक्षरा सिंह ये कह रही हैं, गाने में कहना चाह रही हैं कि बंगलिनिया जो है उसका दोष नहीं है भाई, जो मेरा पिया है वो खुद ही ऐसा है जो इसका दिल हज़ारों पर आता रहता है। तो आप जो कि अक्षरा सिंह के फ़ैन हैं तो वो उनके ही official YouTube channel, Akshara Singh के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर जाकर उनका ये गाना देख सकते हैं। बेहतरीन गाना है, इसे भी व्यूज़ बहुत अच्छे मिल रहे हैं। तकरीबन जब भी हमारा वीडियो बन रहा है तब तक में इसके व्यूज़ छः लाख के भी ऊपर जा चुके हैं। और ये भी एक अक्षरा सिंह का हो सकता है गाना ब्लॉकबस्टर सॉन्ग हो, क्योंकि क्योंकि आजकल अक्षरा सिंह के कई गाने बहुत ही खूबसूरत और इधर आने का नहीं हो, फलनवा का बेटा सपनवा में आता हो, ये सारे सॉन्ग आजकल खूब धूम मचा रहे हैं। आप देख सकते हैं इनके व्यूज़ भी बहुत खूबसूरत हैं, बहुत ही अच्छे व्यूज़ आए हैं। तो जो अक्षरा का सॉन्ग है उसके लिए साढ़े तीन स्टार, कुछ कमियां रह गई हैं। और जो खेसारी का सॉन्ग है उसके लिए भी साढ़े तीन स्टार, क्योंकि पवन सिंह का जो सॉन्ग है वो जो एक स्टोरी के साथ चल रहा है, कुछ यूनिकनेस है, ऐसे यूनिक स्टोरी की दरकार भोजपुरी इंडस्ट्री में बहुत ही तेज़ है। कुछ अलग अलग काम हो जिसे देखने के बाद लोग कुछ नया फील महसूस कर सकें। सिंह, खेसारी लाल यादव, दिनेश लाल यादव, आम्रपाली दुबे, सभी को ये जो सीख है वो लेनी चाहिए, कुछ अच्छा करना चाहिए। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलिए।